Hi friends, welcome to my kitchen. इसमें हम डालेंगे डेढ़ टेबल स्पून तेल। अब हम इसमें डालेंगे एक हरी मिर्च, एक इंच दालचीनी और एक तेज़ पत्ता, तीन हरी इलायची, तीन लौंग, three black cloves, three green cardamom, one inch cinnamon, one bay leaf, one green chilli. इन सबको हम तेल में पका लेंगे, भून लेना है तेल में इन सबको ताकि फ्लेवर निकल कर आए। अब हम इसमें डालेंगे तीन टेबल स्पून चीनी, three table spoon sugar. Sugar को थोड़ा पका लें, चीनी को तेल में थोड़ा सा भून लें। अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप पानी, one by four cup water. और अब हम चीनी के पानी को, शीरे को बॉयल करेंगे ताकि ये थोड़ा गाढ़ा हो जाए, ज़्यादा नहीं, बस हल्का गाढ़ा होना चाहिए ताकि चावल के ऊपर अच्छे से कोटिंग आ जाए इसकी। अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी। हल्दी डाल दें एक चौथाई छोटा चम्मच और इसे उबालें। तो हाई फ्लेम पे हम इसको उबाल लेते हैं चार से पाँच मिनट तक। तो ये देखें उबल गया है और थोड़ा गाढ़ा भी हो गया है। अब ये इतना पानी बचा है तो बस ये सही है। ये उबले हुए चावल मैंने इसमें डालें दो टेबलस्पून बादाम और दो टेबलस्पून किशमिश, या जितना आपको पसंद है ड्राई फ्रूट, किस कोई भी डाल दें अपनी मर्ज़ी का। अब हम इसमें डालेंगे उबले हुए चावल, नमकीन जीरे वाले उबले हुए चावल। तो वो मैंने चावल नमक डाल के और जीरा डाल के बॉयल कर लिया था एक कप। तो अब हम वो डालेंगे इसमें एक कप जीरा वाले नमकीन rice, one cup boiled salty rice. अब हम इसे मिक्स करेंगे, एक मिनट कुक करेंगे ताकि चावल फ्लेवर्स और चीनी को एब्जॉर्ब कर ले। बस हमारे चावल तैयार हैं, इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो basanti pulao इज़ रेडी। इसे हम दमा, इसे हम आलू के साथ सर्व करेंगे। तो इसे रख लेते हैं साइड में। चावल हमारे बनकर तैयार है। तो basanti pulao इज़ रेडी। और हम आलू की सब्ज़ी बनाएंगे, न Niramish aaloo जो हम इस basanti pulao के साथ सर्व करेंगे। तो अब उसकी रेसिपी देख लेते हैं। चावल तो बन गए हैं। इसमें डालें एक चौथाई कप जितना वेजिटेबल ऑयल और इसमें डालेंगे हम तीन कच्चे आलू जिसको मैंने बड़े-बड़े टुकड़ों में काटा है। तो और इसे हम गोल्डन ब्राउन फ्राई कर लेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पे। आलू डाल दें इसमें सारे और इसे हम गोल्डन ब्राउन फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पे। तो इसे हम चारों साइडों से जब गोल्डन ब्राउन कलर आ जाएगा तभी हम इसे निकालेंगे। तो इसे फ्राई होने दें, तब तक हम मसाला बना लेते हैं। तो मसाला के लिए डालें आधा छोटा चम्मच जीरा, एक टेबलस्पून धनिया के सीड्स, कोरिएंडर सीड्स। इसमें डालें एक तेज़ पत्ता, एक बड़ी इलायची और एक इंच दालचीनी। और इसमें हम डालेंगे आठ काली मिर्चें। मैं काली मिर्चें ढूंढ रही हूँ।
आठ काली मिर्चें डालें और इसमें खसखस डाल दें, एक छोटा चम्मच खसखस। इन सब का पाउडर बनाना है, ब्लेंड इनटू पाउडर। तो इसका पाउडर बना लेते हैं। पाउडर तैयार है, इसे साइड में रखें। ये पूरा पाउडर हम सब्ज़ी में डालेंगे। तो इसे निकालें बाउल में और इसे साइड पे रखें। Put this spices on the side, we will use it later. तो इसे हम बाद में इस्तेमाल करेंगे, इसे साइड में रख दें। अब हम इसी मिक्सी जार में टमाटर ब्लेंड करेंगे। तो एक इंच अदरक, एक हरी मिर्च, दो टमाटर, इस सबको पीस के इसका पेस्ट बना लें। पानी नहीं डालना है, बिना पानी के पेस्ट बनाना है। One inch ginger, one green chilli, two tomatoes, blend it into paste. तो ये देखें ये पेस्ट तैयार है। और अब हमारे आलू भी पक गए, इसे हम निकाल लेते हैं ऑयल से। और जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो हम निकाल लेंगे। बस इसमें दो टेबल स्पून जितना ऑयल कढ़ाई में रहने देंगे, बाकी हम निकाल देंगे। Remove potatoes and extra oil from the wok, put on, keep only two tablespoon oil in wok. तो हम सिर्फ कढ़ाई में दो टेबल स्पून जितना तेल रखेंगे, बाकी सारा हम निकाल देंगे, वरना एक्स्ट्रा हो जाएगा, वरना सब्ज़ी ऑयली हो जाएगी। इसमें डालें दो टेबल स्पून ब्लेंडेड मसाला, जो हमने पीसा था ना मसाला, वो दो टेबल स्पून डाल दें। थोड़ा फ्राई कर लें ताकि अच्छे से जायका आ जाए। इसमें डालेंगे हम एक छोटा चम्मच जीरा, ओ सॉरी वन टीस्पून चीनी, एक छोटा चम्मच चीनी और ब्लेंडेड टमाटर टमाटर वाला पूरा मसाला इसमें डाल दें। और अब हम इसे अच्छे से पकाएंगे, भुनाई करेंगे ताकि टमाटर जब तक पेस्ट नहीं बन जाता और सारे मसाले पक नहीं जाते। ध्यान रहे पहले पानी नहीं डालिएगा वरना मसाले अच्छे से पिसेंगे नहीं। तो मैं धीरे धीरे करके चख चख के मसाला डाल रही हूँ। पहले मैंने दो टेबल स्पून डाला, फिर मैंने एक टेबल स्पून डाला, मैंने चखा कि कितना स्पाइसी होगा। और अब मैं इसमें बचा हुआ पूरा मसाला डाल रही हूँ क्योंकि स्पाइसी कम लग रहा है। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा मसाला डाल सकते हैं। मैंने पूरा मसाला इसमें डाल दिया है। और अब हम इसे टमाटरों को अच्छे से भूनेंगे, पकाएंगे। टमाटर पेस्ट की तरह हो जाएं जब तक तेल छोड़ दे। तो टमाटर अच्छे से पक गया है, हमने अच्छे से इसकी भुनाई कर ली है। अब इसी मिक्सी जार में एक कप, तीन चौथाई कप पानी डाल दें। और अब हम इसमें पानी डालेंगे। टमाटर देखें पेस्ट की तरह हो गए, अच्छे से भून गए हैं, मसालों की भी भुनाई हो गई है। तीन चौथाई कप पानी डाल दें इसमें और इसमें एक उबाल आने दें। जैसे ही इसमें उबाल आ जाएगा फिर हम इसमें फ्राई किए हुए पोटैटोज़ डालेंगे। पोटैटोज़ एटी परसेंट पके हुए हैं, बस हमें थोड़ा इसमें पकाना है ताकि पोटैटोज़ फ्लेवर्स एब्जॉर्ब कर लें। इसमें पोटैटोज़ डाल दें पूरे फ्राइड पोटैटोज़ और इसे हम पका, नमक डाल दें एक छोटा चम्मच या डेढ़ छोटा चम्मच, जितना आप खाते हैं स्वाद अनुसार नमक डाल दें। अब हम इसे ढक देंगे और ढक के लो फ्लेम पे दस मिनट पकाना है। घड़ी देख के ढक के दस मिनट लो फ्लेम पे पकाएं। दस मिनट के अंदर ये तैयार हो जाएंगे, सारे पूरे आलू गल जाएंगे।
तो इसे मैंने ढक के 10 मिनट पकाया है, घड़ी देख के। और ये देखें आलू बिल्कुल पक गए हैं, ऐसे ही मैश हो रहे हैं। मैं आपको एक तोड़ के दिखा देती हूँ। अगर आपके नहीं पके हैं तो ढक के पंद्रह मिनट, दस मिनट और पकाएँ। तो ये देख रहे हैं आप, अब हम इसे सर्व कर लेते हैं चावल के साथ, basanti pulao के साथ। Niramish aaloo are ready to serve with basanti pulao. Serve it with rice. Thank you for watching. Please like, share, comment, subscribe. Your views matters a lot. Press bell icon button, घंटे के बटन को ज़रूर दबाएं। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में। अपना ख्याल रखें। Thank you for watching. Please like, share, comment, subscribe और लाइक ज़रूर करिएगा अगर वीडियो पसंद आए तो। Thank you.